साइक्लिक कंपाउंड्स अर्थात विषम चक्रीय यौगिक। चक्रीय यौगिकों की चक्रीय संरचना में यदि सभी परमाणु समान हैं, अर्थात सभी सदस्य कार्बन परमाणु हों, तो ये यौगिक समचक्रीय यानी होमोसाइक्लिक यौगिक कहलाते हैं। लेकिन यदि किसी चक्रीय यौगिक की चक्रीय संरचना में कार्बन के अतिरिक्त एक या एक से अधिक अन्य परमाणु हों तो ऐसे यौगिकों को हेट्रोसाइक्लिक या विषम चक्रीय यौगिक कहते हैं। ग्रीक भाषा में हेट्रो का अर्थ होता है अदर या डिफरेंट। कुछ यौगिक ऐसे भी होते हैं जिनकी विषम चक्रीय संरचना होती है। उदाहरण के रूप में एम्पॉक्साइड, गामा और अल्फा लैक्टोन आदि। यदि इन्हें विषम चक्रीय यौगिकों की श्रेणी में नहीं रखा जाता है, इसका कारण है कि इनकी वलय को आसानी से तोड़ा जा सकता है एवं इनमें कोई एरोमेटिक गुण नहीं होता है। अर्थात विषम चक्रीय यौगिकों के लिए वलय संरचना में एक अथवा एक से अधिक विषम परमाणु के अतिरिक्त यह शर्त भी आवश्यक है कि इसमें एरोमेटिक गुण विद्यमान होना चाहिए और वह एरोमेटिक गुण स्थायी भी रहना चाहिए। अतः विषम चक्रीय यौगिकों की को निम्न प्रकार से परिभाषित किया जा सकता है। ऐसे स्थायी वलय जो संरचना युक्त यौगिक जिनकी वलय में कम से कम एक विषम परमाणु हो और उनसे एरोमेटिक गुण हो, विषम चक्रीय यौगिक या हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स कहलाते हैं। वैसे तो कार्बन के अतिरिक्त कोई भी विषम चक्रीय परमाणु हो सकता है, लेकिन नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, सल्फर के परमाणु अधिक सामान्य होते हैं। क्योंकि पाँच और छः सदस्यों वाली वलय सबसे अधिक स्थायी होती है, अतः पाँच या छः वलयों वाली वलययुक्त संरचना वाले विषम चक्रीय यौगिक अधिक सामान्य होते हैं। उदाहरण के रूप में फ्यूरेन, जिसमें चार कार्बन और पांचवा ऑक्सीजन होता है। इसी तरह से थायोफीन, जिसमें चार कार्बन और एक सल्फर होता है और एक वलय बनाते हैं। इसी तरह से पिरोल या पायरोल, जिसमें एक चार कार्बन और एक नाइट्रोजन एनएच ग्रुप होता है। अर्थात इसी तरह से छः छः कार, पाँच कार्बन वाला एक वलय जिसमें छठा परमाणु नाइट्रोजन का होता है, उसे पिरिमिडीन कहते हैं।
नामकरण के लिए नोमेनक्लेचर की बात करें तो सामान्य विषम चक्रीय यौगिकों तो अपने जो रूढ़ नाम होते हैं उन नामों से ही जाने जाते हैं, किंतु विषम चक्रीय यौगिकों के विषय में अधिक जानकारी के बाद इन्हें आईयूपीएसी नामकरण का भी इनको महत्व मिला। आईयूपीएसी पद्धति में के अनुसार विषम चक्रीय यौगिकों के नामकरण की विधि इस प्रकार से है। एक चक्रीय यौगिक के नाम का पूर्व लगन प्रीफिक्स विषम परमाणु की प्रकृति को बताता है। जैसे विषम परमाणु हेट्रोएटम जो है ऑक्सीजन है, सल्फर हो सकता है, नाइट्रोजन हो सकता है। यदि ऑक्सीजन है तो उसका प्रीफिक्स जो होगा ऑक्सो होगा, यदि सल्फर है तो उसका प्रीफिक्स थायो होगा और यदि नाइट्रोजन है तो उसका प्रीफिक्स एजो होगा। अर्थात पायरोल जिसका आईयूपीएसी नेम एजोल होता है, azo means nitrogen, ol means. यदि एक से अधिक वलय, एक से अधिक समान परमाणु हों तो पूर्व लगन डाई, ट्राई इत्यादि लगाते हैं। उदाहरण के रूप में यदि दो ऑक्सीजन है तो डाइऑक्सो, तीन नाइट्रोजन है तो ट्राइएजो। उदाहरण के रूप में इमिडाजोल यदि लें हम तो उसका आईयूपीएसी नेम जिसमें कि दो नाइट्रोजन है उसका नाम वन थ्री डाइएजोल होगा। यदि एक से अधिक परमाणु विषम परमाणु हो तो उनको इंगित करने का क्रम इस प्रकार होता है कि सबसे अधिक प्रायोरिटी उस परमाणु को दी जाती है जो आवर्त सारणी में उच्च समूह का हो। उदाहरण में यदि किसी विषम चक्रीय यौगिक में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन विषम परमाणु दोनों यदि मौजूद हैं तो ऑक्सीजन आवर्त सारणी के 16 का सदस्य है होने के कारण नाइट्रोजन 15 वर्ग का सदस्य होने के कारण अधिक प्रायिकता वाला परमाणु हो जाता है। अतः यौगिक का नाम नाइट्रोजन और ऑक्सीजन होने की वजह से ऑक्साजोल कहलाता है। Oxazole, oxa plus aza plus is equal to oxazole. यदि दो भिन्न परमाणु समान समूह के हैं तो प्रायिकता उस परमाणु को दी जाती है जो कम परमाणु संख्या वाला हो। उदाहरण के रूप में यदि विषम यौगिक सल्फर और ऑक्सीजन दोनों ही 16 वर्ग के सदस्य हैं तो कम परमाणु क्रमांक वाले ऑक्सीजन परमाणु को प्राथमिकता दी जाएगी और यौगिक का नाम पूर्व लगन यानी यदि हम बात करें प्रीफिक्स की तो ऑर्थो, ऑर्थोथायो ऑक्साथायो हो जाएगा। अतः प्रमुख विषय परमाणुओं की प्रायिकता का क्रम ऑक्सीजन, सल्फर, नाइट्रोजन और सिलिकॉन आदि इस तरह से होगा। वलय के परमाणुओं को या सदस्यों को कुल संख्या को प्रदर्शित करने के लिए नाम के मध्य या मुख्य नाम में नियमानुसार अक्षर लिखते हैं। यदि पाँच सदस्य वाली संख्या है तो मुख्य भाग के अक्षर ओल कहलाएगा, ओ एल। यदि छः वाली रिंग है तो इन, I N. उदाहरण के रूप में थायोल, पाँच वाली सदस्य है इसलिए थायोल कहेंगे। एक सल्फर होगा, चार ऑक्स कार्बन होंगे और इससे एजीन, एजीन का मतलब छः सदस्यीय रिंग होगी लेकिन उसमें एक नाइट्रोजन होगा और चार पाँच उसमें कार्बन होंगे। वलय संतृप्त है या असंतृप्त, इसको भी प्रदर्शित किया जा सकता है। यदि हो सकता है कि वो सैचुरेटेड है या अनसैचुरेटेड है। देखिए उदाहरण के रूप में एजीन की बात करें तो जो छः सदस्य वाली जो रिंग है उसमें नाइट्रोजन की उपस्थिति है और ये असंतृप्त है। इसी तरह से यदि हम बात करें एजिनिडीन की तो वहाँ पर देखिए ये संतृप्त वलय है, छः सदस्यीय है, नाइट्रोजन की उपस्थिति है इसमें। इसी तरह से यदि छः सदस्य वाली वलय है और नाइट्रोजन एब्सेंट है, अर्थात यदि हम ऑक्सीन की बात करें तो यहाँ पर छः सदस्य वाली है, ऑक्सीजन है, यहाँ पर नाइट्रोजन नहीं है। इसी तरफ से ये एक अनसैचुरेटेड है, जबकि संतृप्त वाली की बात करें तो ऑक्सेन ये भी एक छः सदस्यीय रिंग है लेकिन जिसमें नाइट्रोजन नहीं है, ऑक्सीजन है। इसी तरह से यदि हम बात करें एजीन की, जो कि असंतृप्त था, इसका सामान्य नाम पिरिडीन है। इसी तरह से यदि हम संतृप्त नाइट्रोजन युक्त वलय की बात करें तो इसका नाम पिपरिडीन है। और यदि हम नाइट्रोजन की अनुपस्थिति वाली असंतृप्त ऑक्सीन का बात करें तो ये सामान्य नाम इसका पायरेन है। और यदि हम नाइट्रोजन की अनुपस्थिति वाली छः सदस्यीय ऑक्सीजन वाली रिंग की बात करें तो यह पायरेन है। इसी तरह से यदि हम पाँच सदस्यों वाली वलयों की बात करें तो यहाँ पर देखिए नाइट्रोजन की उपस्थिति और अनुपस्थिति वाली दोनों तरह के इसमें है। जहाँ पर दो नाइट्रोजन है, यहाँ पर इसका नाम वन थ्री डायजोल है, जिसका कि सामान्य नाम इमिडाजोल है। इसी तरह से संतृप्त वाली जो नाइट्रोजन उपस्थिति है जिसमें एक नाइट्रोजन एक ऑक्सीजन है, इसका नाम है ऑक्सोजोलिडीन, जो टेट्राहाइड्रो ऑक्सीजन ऑक्सीजोल से जिसका नाम साधारण नाम है। इसी तरह से हम नाइट्रोजन में यदि अनुपस्थित पाँच सदस्यीय वलय की बात करें तो यहाँ पर है थायोल। थायोल मतलब पाँच सदस्यीय रिंग तो है जिसमें एक सल्फर है, नाइट्रोजन नहीं है यहाँ पर, इसका नाम थायोल है लेकिन इसका सामान्य नाम थायोफिन है। इसी तरह से यदि हम संतृप्त नाइट्रोजन अनुपस्थित वाली पाँच सदस्यीय रिंग की बात करेंगे तो वो ऑक्सीजो ऑक्सिलेन है और ऑक्सेन का जो सामान्य नाम है टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन।
यहाँ पर देखिए, वलय संतृप्त है और या असंतृप्त है, इसे एक अन्य विधि के द्वारा भी हम प्रदर्शित कर सकते हैं, जिसके गुण पूर्व लग्न में डाईहाइड्रो, टेट्राहाइड्रो जितने भी द्विबंध के स्थान पर हाइड्रोजन परमाणु जुड़े रहते हैं उन्हें प्रदर्शित किया जा सकता है। पूर्ण संतृप्त विलय को पर हाइड्रोक्सी पर हाइड्रो पूर्व लगन लगाकर भी प्रदर्शित किया जा सकता है। जो स्थितियां संतृप्त हैं उन स्थितियों को संख्या लिखकर उसके आगे प्रतीक एच लगाकर भी वलय को की संतृप्तता प्रदर्शित की जा सकती है। यदि एक चक्रीय यौगिक में एक ही विषम परमाणु हो तो उस परमाणु को नंबर एक दिया जाता है। यदि समान विषम परमाणु एक से अधिक हैं तो अन्य विषम परमाणुओं को न्यूनतम संख्या दी जाती है और यदि एक से अधिक असमान विषम परमाणु हो तो उन्हें अधिक से अधिक को प्रायिक जो परमाणु होता है उसको एक नंबर दिया जाता है और उससे कम प्रायिक परमाणु प्रोबेबल जो कार्यक्रम परमाणु है को न्यूनतम संख्या दी जाती है। कुछ एक चक्रीय यौगिकों के नामकरण इस प्रकार हैं। पायरोल, जैसे पायरोल में नाइट्रोजन है तो यहाँ पर एजोल इसका यूपीएससी नेम है और नाइट्रोजन के पास नाइट्रोजन को पहला संख्या दी जाती है और उसके बाद में राइट हैंड साइड से इसके नंबर दिए जाएंगे। फ्यूरेन, ऑक्सीजन को एक नंबर दिया जाएगा, इसका आईयूपीएसी नेम ऑक्सोल है। इसी तरह से थायोफिन को, जिसका कि आईयूपीएसी नेम थायोल है, उसको सल्फर को एक नंबर दिया जाता है। पिरिडीन की बात करें जो छः छः का छः वलय वाला विषम हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड है।